maliwal से मारपीट के मामले से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। swati maliwal मारपीट मामले की जांच के लिए दिल्ली पुलिस ने एसआईटी का गठन कर दिया है। इस वक्त की बड़ी खबर, स्वाति मालीवाल से मारपीट के मामले में अब एसआईटी का गठन किया गया है। आम आदमी पार्टी सांसद जो कि राज्यसभा सांसद हैं swati maliwal, उनसे सीएम हाउस में मारपीट मामले की जांच के लिए इस एसआईटी का गठन किया गया है। इस मामले की जांच अब तक उत्तरी जिले के एडिशनल डीसीपी अंजिथा चिपियला ही कर रही थी और वही अब एसआईटी की अगुवाई करेंगे। एसआईटी में अंजिथा के अलावा 3 इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी शामिल हैं। इनमें सिविल लाइंस थाने के एसएचओ भी हैं जहां पर केस दर्ज है। नीरज सिंह हमारे साथ इस वक्त जुड़ना ज्यादा जानकारी के लिए। एसआईटी का गठन कितनी बड़ी खबर है नीरज, ऐसा क्यों करना पड़ा, क्या वजह थी, क्या दिल्ली सरकार या सीएम ऑफिस पर्याप्त सहयोग नहीं कर रहा था दिल्ली पुलिस के साथ? नीरज, क्या आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं? तो ये बड़ी खबर आई है, सिविल लाइन थाने में भी मामला दर्ज किया गया था। swati maliwal नीरज से जुड़ने की कोशिश करेंगे, लेकिन इस वक्त बड़ी खबर है swati maliwal जो कि राज्यसभा सांसद हैं, दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष रह चुकी हैं, उनसे जो बीते हफ्ते मारपीट का मामला सामने आया था और जब वो अरविंद केजरीवाल जो कि मुख्यमंत्री हैं दिल्ली के, उनके घर गई थी उनसे मिलने के लिए, तो उनके पीए विभव कुमार ने उनके साथ बदसलूकी की थी और उसके बाद आम आदमी पार्टी विभव कुमार को बचाती हुई नजर आई। हालांकि दिल्ली पुलिस ने कार्रवाई करते हुए उनके खिलाफ एफआईआर किया, swati maliwal के घर गए, बाकायदा उनसे एफआईआर की गई और उसके बाद अब एसआईटी स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम का गठन किया गया है। नीरज सिंह हमारे साथ हैं। नीरज, क्या वजह है एसआईटी गठित करनी पड़ी? क्या मुख्यमंत्री का जो आवास है या जो ऑफिस है वो पर्याप्त सहयोग नहीं कर रहा था? क्या वजह है एसआईटी के गठन के पीछे?
देखिए अजय, एसआईटी के गठन के पीछे एक ही उद्देश्य है कि इस मामले की जो जांच है वो तेजी के साथ की जाए। और चूंकि उत्तरी जो दिल्ली का जिला है उसकी एडिशनल डीसीपी इस मामले की जांच कर रही थी, चूंकि उनके पास और भी कई सारे केस होते हैं, लेकिन इस मामले में तेजी से जांच पूरी हो सके इसके लिए एक एसआईटी का गठन किया गया है। इस एसआईटी में खुद एडिशनल डीसीपी मौजूद हैं उत्तरी जिले की, और इसके अलावा 3 इंस्पेक्टर जो रैंक के अधिकारी हैं वो मौजूद हैं, और खासतौर से एसएचओ भी मौजूद हैं जो सिविल लाइन थाने में जो मामला इनका दर्ज हुआ था। इसका मतलब यह है कि एसआईटी अब इसी मामले को फोकस करेगी, इसी मामले में तेजी के साथ जांच करेगी और जल्द से जल्द जांच को पूरा करने के बाद उसकी जो रिपोर्ट है वो अपने वरिष्ठ अधिकारी हैं उनको सौंपेगी। अब एसआईटी सबसे पहले तो ये देखेगी कि सीएम आवास के अंदर जिस तरीके से मारपीट हुई है, चूंकि राज्यसभा सांसद हैं swati maliwal, तो एक गंभीर मामला बनता है। अब सीएम जो हाउस है उसके अंदर एसआईटी की टीम जाएगी, वहां पर तमाम तथ्य हैं उनको एक बार दोबारा से उनकी पड़ताल करेगी और उसके बाद एसआईटी जो जो तथ्य सामने आएंगे वरिष्ठ अधिकारियों को उससे अवगत कराएगी। तो हम कह सकते हैं कि एसआईटी की जांच के बाद इस मामले में और तेजी आएगी और जल्द से जल्द इस मामले की जांच पूरी होगी, क्योंकि तमाम तथ्य दिल्ली पुलिस के पास मौजूद हैं कि किस तरीके से जो swati maliwal के को मारपीट सीएम हाउस के अंदर किया गया, विभव कुमार उसके तमाम जो कृत्य हैं वो उसकी रिकॉर्डिंग दिल्ली पुलिस के पास मौजूद है। इसके अलावा सीसीटीवी वहां पर जिस तरीके से इरेज किए गए, इसके अलावा विभव कुमार का जिस तरह की हरकत रही है, क्योंकि विभव कुमार के खिलाफ कोई पहला मामला नहीं है अजय, इससे पहले 2007 में भी मारपीट का एक मामला था इनके ऊपर नोएडा के अंदर।
जी जी
इसके अलावा आप देखें शराब घोटाले के अंदर और इसके अलावा जो जल बोर्ड घोटाला है उसमें भी विभव कुमार का नाम सामने आया था और इसके साथ भी जो ईडी है उसने पूछताछ करी थी। तो विभव कुमार अरविंद केजरीवाल का खासा करीबी है और कितना करीबी है अजय आप इससे समझ सकते हैं कि जब अरविंद केजरीवाल तिहाड़ जेल के अंदर मौजूद थे तो सिर्फ 6 लोगों से मिलने की अनुमति थी, उन 6 लोगों में विभव कुमार भी शामिल था परिवार के साथ। तो अरविंद केजरीवाल और विभव कुमार का जो रिश्ता है वो काफी करीबी है। बिना सहमति के अरविंद केजरीवाल की इतनी बड़ी घटना सीएम हाउस के अंदर नहीं हो सकती है, जबकि अरविंद केजरीवाल उस समय सीएम हाउस के अंदर मौजूद थे। अब एसआईटी
नीरज, क्या एसआईटी का जो गठन किया गया है उसके अधिकार जो हैं क्या वो सामान्य जांच की प्रक्रिया से थोड़ा ज़्यादा होते हैं? और ये भी कि क्या कोई टाइमलाइन होता है एसआईटी के लिए? अगर मान लीजिए एसआईटी है, कितने समय सीमा में ये जांच पूरी हो जाएगी, कुछ ऐसी बातें?
देखिए, बिल्कुल एसआईटी की एक समय सीमा होती है और निश्चित तौर पर जहां तक अधिकार की बात है, दिल्ली पुलिस के जो दूसरे डिपार्टमेंट हैं या दिल्ली पुलिस के पास जो अधिकार हैं उसी तरह के अधिकार एसआईटी के पास भी रहते हैं। लेकिन हाँ, इतना हम जरूर कह सकते हैं कि एक तो तय सीमा के अंदर इस जांच को एसआईटी पूरी करेगी और इसके साथ साथ ही एसआईटी के पास अब कोई दूसरा केस नहीं होगा, यानी कि एक तरीके से डेडिकेशन के साथ इस केस को जो एसआईटी है वो पूरे करेगी। एडिशनल डीसीपी मौजूद है और 3 इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी मौजूद हैं और तेजी से के साथ इस मामले की जांच करके वरिष्ठ अधिकारियों को रिपोर्ट सौंपेंगी और उसके बाद दिल्ली पुलिस आगे की कार्रवाई करेगी।
क्या आपको लगता है कि ये मामला सिर्फ swati maliwal के ऊपर हाथ उठाने का नहीं है, ये उससे थोड़ा ज़्यादा है और इसका दायरा थोड़ा और भी बढ़ सकता है? केवल मारपीट की जो घटना है उस तक सीमित नहीं रहेगा और जो दूसरे आयाम जिनका आप जिक्र कर रहे थे, इसमें मुख्यमंत्री के द्वारा हो सकता है कहा गया हो विभव को, या फिर उनके परिवार के किसी सदस्य द्वारा उकसाया गया हो, या फिर उस वक्त जो रिक्रिएशन के लिए ले गई थी टीम, मेरे ख्याल से उससे भी कुछ बातें शामिल बाहर निकल करके आई हों। क्या जांच का दायरा और भी बढ़ सकता है जिनका जिक्र आप कर रहे हैं?
देखिए, बिल्कुल बढ़ सकता है अजय। और एक सामान्य सा सवाल है, आप भी समझिए कि अगर आपके घर में कोई सर्वेंट काम कर रहा है और आपका कोई करीबी व्यक्ति आता है तो उस सर्वेंट की इतनी हिम्मत नहीं होगी उस करीबी व्यक्ति के ऊपर हाथ उठा दे जब तक कि आपकी सहमति नहीं होगी। और यही मामला आप देखें कि सीएम हाउस के अंदर है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल सीएम हाउस के अंदर मौजूद है, उनके परिवार के लोग सीएम हाउस के अंदर मौजूद हैं, swati maliwal सीएम हाउस के अंदर जाती हैं और उनके साथ विभव कुमार जो सीएम का कह सकते हैं कि निजी सहायक है, वो उनके साथ मारपीट करता है। और ये मारपीट की जो तमाम जो घटना है या कह सकते हैं कि जो चोट के निशान है वो मेडिकल रिपोर्ट में भी निकलकर सामने आए हैं कि swati maliwal के साथ मारपीट हुई है। और जो तथ्य बता रहे हैं, जिस तरीके से आप देखें कि सीमित तरीके से जो फुटेज है वो आम आदमी पार्टी जो कह सकते हैं सोशल मीडिया पर डाल रही है और swati maliwal पर तमाम तरह के जो आरोप है वो भी लगाने की कोशिश कर रही है। लेकिन आप इस तथ्य को समझिए, swati maliwal राज्यसभा सदस्य हैं, राज्यसभा की सांसद हैं।
जी
मामला सिर्फ पार्टी से जुड़ा नहीं है, राज्यसभा से भी जुड़ा मामला है। यही कारण है कि दिल्ली पुलिस ने SIT की जो टीम है वो गठित की है और इस मामले में तेजी के साथ जांच की जाएगी। ये संभव है अजय कि बिना अरविंद केजरीवाल के हो ही नहीं सकता कि उनका कोई निजी सहायक किसी सांसद के ऊपर हाथ उठा दे। तो इसके आयाम आगे भी बढ़ सकते हैं और कुछ लोग भी इसके दायरे में आ सकते हैं।
बिल्कुल, कुछ और लोग भी दायरे में आ सकते हैं। फिलहाल बहुत धन्यवाद नीरज सिंह जुड़ने के लिए। तो बड़ी खबर आ रही है, SIT का गठन किया गया है इस पूरे मामले में और आगे जांच जो है उसका दायरा भी बढ़ सकता है। छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के उस